Maharashtra food safety officer exam के लिए नोटिफिकेशन आ चुका है। एग्जाम में अपेयर होने के लिए एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या चाहिए, फाइनल ईयर के स्टूडेंट अप्लाई कर सकते हैं या नहीं कर सकते, अदर स्टेट के पार्टिसिपेंट अप्लाई कर सकते हैं या नहीं कर सकते, ये सब इन्फॉर्मेशन हमने इस वीडियो में बताई है, तो आप इस वीडियो को पूरा देखिए। अभी हम जानकारी लेते हैं एग्जाम के बारे में। एग्जाम तीन स्टेजेस में होगा। पहली होगी प्री एग्जाम, फिर होगी मेन एग्जाम और फिर होगा इंटरव्यू। ये तीन स्टेज आपको कंप्लीट करने रहेंगे। First pre exam. Pre exam MCQ based होगा, मेन एग्जाम डिस्क्रिप्टिव होगा और इंटरव्यू आपको पता ही है। मेंस एग्जाम ऑब्जेक्टिव होगा या डिस्क्रिप्टिव होगा, इसमें अभी भी थोड़ा सा कंफ्यूजन चल रहा है। महाराष्ट्र में स्टूडेंट्स मांग कर रहे हैं कि मेंस एग्जाम ऑब्जेक्टिव हो, बट अभी देखते हैं क्या होता है। अभी तक उसके ऊपर कुछ भी डिसीजन नहीं आया है, बट आप डिस्क्रिप्टिव के हिसाब से ही तैयारी कीजिए, because अगर आपने डिस्क्रिप्टिव के हिसाब से तैयारी की तो ऑब्जेक्टिव का प्रिपरेशन आपका ऑटोमेटिकली हो ही जाता है। अगर इसके रिगार्डिंग कुछ भी लेटेस्ट अपडेट रहेगी तो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अपडेट कर दूंगा, आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक करने का मत भूलिए। प्री एग्जामिनेशन 4 जून 2023 को होगा। महाराष्ट्र में 37 सेंटर्स है, उसमें से आपको एक सिलेक्ट करना है, वहाँ पे आपका ये एग्जाम होगा। अगर आपने पी क्वालिफाई कर ली तो आपका सिलेक्शन मेंस के लिए हो जाएगा और मेंस की एग्जाम 28 अक्टूबर 2023 को होगी। Maharashtra food safety officer exam के लिए किसी भी स्टेट का कैंडिडेट अप्लाई कर सकता है, लेकिन अगर आप महाराष्ट्र से नहीं हो तो आपको किसी भी प्रकार का आरक्षण नहीं मिलेगा। आरक्षण सिर्फ महाराष्ट्र के रहवासियों के लिए ही एप्लीकेबल है। अदर स्टेट के कैंडिडेट्स को मराठी आना भी अनिवार्य है, because exam में मराठी का पैराग्राफ आपको देंगे और उसके रिलेटेड क्वेश्चन आपको आंसर करने रहेंगे, इसलिए मराठी पढ़ना और मराठी समझना ये आपको आना चाहिए। ओपन कैटेगरी के लिए मैक्सिमम age limit है 38 एंड मागासवर्गीय कैटेगरी के लिए मैक्सिमम age limit है 43। अब सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट एजुकेशन क्वालिफिकेशन के बारे में जानते हैं। BTech food technology, dairy technology, biotechnology, oil technology, BSc agriculture, animal husbandry, biochemistry, microbiology, chemistry और मेडिकल साइंस, इनमें से कोई भी ग्रेजुएट ये एग्जाम के लिए अप्लाई कर सकता है। तो फाइनल ईयर स्टूडेंट का क्या? अगर आपको मेन एग्जाम के फॉर्म भरते टाइम ग्रेजुएशन का सर्टिफिकेट मिलता है तो आप मेन एग्जाम दे सकते हो, और प्री एग्जाम के लिए तो आप एलिजिबल हो तो आप प्री एग्जाम तो दे सकते हो पक्का। प्री एग्जामिनेशन में आपको थोड़ा ज़्यादा हार्डवर्क करना पड़ेगा, because इसमें सिर्फ food safety officer examination के एस्पिरेंट्स नहीं है, बल्कि MPSC में जो अदर वैकेंसीज निकलती है उन एस्पिरेंट्स के साथ भी आपको कॉम्पीट करना है। और इसमें सब्जेक्ट भी ऐसे है कि जो आपने बीटेक फूड टेक्नोलॉजी में नहीं पढ़े या माइक्रोबायोलॉजी में नहीं पढ़े, जैसे कि ज्योग्राफी, हिस्ट्री, मराठी, इंग्लिश, इस टाइप के सब्जेक्ट है एंड निगेटिव मार्किंग सिस्टम भी है। प्री एग्जामिनेशन में दो पेपर होते हैं, पेपर वन 200 मार्क के लिए, पेपर टू 200 मार्क के लिए। पेपर टू क्वालिफाइंग पेपर होता है, इसमें अगर आपको 33% मार्क्स भी मिल जाते हैं तो भी आपका काम बन जाएगा।
पेपर वन 200 मार्क के लिए होता है और इसके बेसिस पे ही सिर्फ मेरिट लगता है। अगर इसमें आपको कम मार्क मिले और मेरिट में नहीं आए तो पेपर टू क्वालिफाई करके कुछ भी फ़ायदा नहीं होगा। तो इसलिए पेपर टू पे सिर्फ पासिंग जितना ही फोकस कीजिए और आपका full fledge focus paper one पे होना चाहिए, because cut off paper one पे ही लगेगा। पिछली बार का कट ऑफ ओपन कैटेगरी के लिए 109 के आसपास था, तो उस हिसाब से आपका प्रिपरेशन रखिए। मेंस एग्जामिनेशन में दो टाइप्स के पेपर रहते हैं। फर्स्ट पेपर 200 मार्क्स के लिए रहता है, जिसमें केमिस्ट्री के रिलेटेड क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। सेकंड पेपर भी 200 मार्क्स के लिए रहता है, जिसमें फूड के रिलेटेड टेक्निकल क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। अब हम इंपॉर्टेंट डेट के बारे में देखते हैं। रजिस्ट्रेशन स्टार्ट होंगे सेकेंड मार्च को। लास्ट डे ऑफ रजिस्ट्रेशन होगा ट्वेंटी सेकेंड मार्च। प्री एग्जामिनेशन होगी फोर्थ ऑफ जून और मेंस एग्जामिनेशन होगी twenty eighth October. Application form fill करने के लिए दो मार्च से स्टार्टिंग हो जाएगी। तो किस तरह से फॉर्म फिल करना है, कौन से डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने हैं, ये सब जानने के लिए आप हमारे चैनल के बेल आइकॉन को दबाइए, तो जब भी हमारा नेक्स्ट वीडियो आ जाएगा आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगी। एडमिट कार्ड एग्जाम के सेवन डेज बिफोर आ जाएगा M P S C online dot G O V dot in इस वेबसाइट पे। अगर आपको F S S I internship, government exam के रिलेटेड रेगुलर अपडेट चाहिए तो आप Foodkida WhatsApp Group ज्वाइन कीजिए। ज्वाइनिंग लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है। अगर आपको मैंने दी हुई इन्फॉर्मेशन पसंद आई है, आपको समझ में आ गया है कि क्या है नोटिफिकेशन में, तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, एक कमेंट कीजिए और इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। नेक्स्ट government job के अपडेट मिस नहीं हो ये चाहते हो तो इस बेल आइकॉन को भी दबाइए। Thank you so much.